coupe SUV एक ऐसा उभरता हुआ सेगमेंट जिसकी वजह से कई कंपनियां इसके पीछे हाथ धोके पड़ी है। अगर आपको पता होगा कि कूपे एसयूवीज कोई आज का नया सेगमेंट नहीं है, ये काफी टाइम से चलता है, लेकिन प्रीमियम ब्रांड्स के अंदर, जैसे कि मर्सिडीज की आती है, बीएमडब्ल्यू की आती है और भी बहुत सारे ऐसी प्रीमियम कार ब्रांड्स की कूपे एसयूवीज आती है। बट अब कई सारी ऑटोमोटिव ऐसी कंपनीज हैं जो कि कूपे एसयूवी को एक बजट सेगमेंट के अंदर लॉन्च करना चाहते हैं, जिससे ये वाला सेगमेंट भी थोड़ा सा अफोर्डेबल हो जाए और नॉर्मल जनता के हाथ में भी आ सके। अभी के टाइम पे खाली तीन ऐसे ब्रांड है जो कि इस चीज पे काम कर रहे हैं, जो है tata, महिंद्रा और सिट्रॉन। tata की तरफ से आती है उसकी tata curvv, महिंद्रा की तरफ से आती है महिंद्रा ई नाइन और सिट्रॉन की तरफ से आती है सिट्रॉन बेसाल्ट। ये तीन कूपे एसयूवी हैं जो कि इस टाइम पे इंडिया के अंदर टेस्ट करी जा रही है और बहुत ही जल्द लॉन्च भी कर दी जाएगी अफोर्डेबल प्राइसेस में, जिनमें से tata curvv और सिट्रॉन बेसाल्ट तो काफी ज्यादा अफोर्डेबल होने वाली है, दस से पंद्रह लाख रुपए एक्स शोरूम स्टार्टिंग प्राइस होने वाला है। बट जो महिंद्रा की ई नाइन होने वाली है वो एक प्रीमियम कूपे एसयूवी होने वाली है, जिस वजह से उसका प्राइस भी काफी ज्यादा एक्सपेंसिव होने वाला है। ये मान के चलो कि फॉर्च्यूनर के प्राइस में हमको ई नाइन देखने के लिए मिलेगी, जो कि ये पैंतीस से पचास लाख के प्राइस में। आज के video में हम उस पर बात नहीं करेंगे, उसके लिए एक अलग डेडिकेटेड video आएगी, क्योंकि वो गाड़ी इतनी खतरनाक है जिसके लिए एक डेडिकेटेड video चाहिए। आज के video में हम बात करने वाले हैं tata curvv के बारे में। तो अब और कोई टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं video के अंदर और बताते हैं आप लोगों को tata curvv के वो सभी फीचर जो कि हमको मिलने वाले हैं इतने अफोर्डेबल प्राइसेस में। कुछ ऐसी दिखती है हमारी नए वाली कूपे एसयूवी, जिसके अंदर tata curvv के अंदर कुछ इस टाइप के लुक्स हमको देखने के लिए मिलते हैं, जो कि आगे की साइड से तो थोड़ा थोड़ा हैरियर से मेल खाते हैं, बट पीछे की साइड से इसका पूरा सेगमेंट ही चेंज हो चुका है। आगे की साइड वही हमको कनेक्टेड डीआरएल्स देखने के लिए मिलती है, नीचे वही हमको हैरियर वाली ग्रिल देखने के लिए मिलती है, बीच में बड़ा सा tata का लोगो, हेडलाइट प्लेसमेंट हमको ट्रायंगुलर शेप में देखने के लिए मिल जाती है। नीचे की साइड फुल्ली फंक्शनल ग्रिल रहने वाली है, ठीक उसी के ऊपर नंबर प्लेट होने वाली है। दोनों हेडलाइट प्लेसमेंट को कनेक्ट करेगी एक ब्लैक कलर की स्ट्रिप। ऑल ओवर कंपोजिशन की अगर हम बात करें तो काफी ज्यादा अच्छे लुक्स देखने के लिए मिलते हैं हमको नए वाली tata curvv के अंदर, जो कि वैसे तो फ्रेश लुक्स नहीं कह सकते क्योंकि हैरियर के अंदर भी वही सेम लुक्स देखने के लिए मिलते हैं, बट जब आप इसके साइड प्रोफाइल को देखोगे तो कहानी यहीं पे ट्विस्ट लेती है। सोलह इंच के बड़े बड़े एलॉय व्हील्स देखने के लिए मिल जाती है इसके अंदर डुअल टोन में, जहाँ पे क्रोम और पियानो ब्लैक फिनिश दोनों का ही काम मिलेगा। साइड से आप इसका बॉडी डिजाइन देख सकते हैं, थोड़ा थोड़ा सिडान वाली फील भी देता है, थोड़ा थोड़ा एसयूवी वाली फील भी देता है। कोई भी रूफ रेल इसके अंदर नहीं देखने के लिए मिलती है, एक शार्क फिन एंटीना मिलता है। पीछे की साइड हमको कनेक्टेड टेल लाइट देखने के लिए मिलती है, बीच में हमको tata का लोगो देखने के लिए मिलता है और नीचे लिखा होता है बड़ा बड़ा curvv. इसी के साथ साथ आगे की तरह ही नीचे की साइड हमको टेल लाइट्स वगैरह देखने के लिए मिलती है, उसको कनेक्ट करती है एक ब्लैक कलर की स्ट्रिप। नीचे की साइड हमको स्किड प्लेट देखने के लिए मिलती है। रियर डिफॉगर इस गाड़ी के अंदर आ जाता है, रियर वाइपर नहीं आता है। ऊपर की साइड हमको छोटा सा स्पॉइलर भी मिलता है जो कि इसके लुक्स को इनहेंस करता है। शुरुआत में इस गाड़ी के पेट्रोल और डीजल वेरिएंट्स को उतारा जाएगा मार्केट के अंदर, बट आगे जाके ईवी अवतार को भी शोकेस करा जाएगा। इस गाड़ी के अंदर हमको नेक्सॉन वाले ही पावर ट्रेन देखने के लिए मिलती है, जो कि है 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 1.5 लीटर का डीजल इंजन, जो कि प्रोड्यूस करती है 125 पीएस की पावर से लेके 170 पीएस की पावर तक। ट्रांसमिशन की बात करें तो सिक्स स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ ये गाड़ी आने वाली है। व्हीकल की लेंथ चार मीटर से ऊपर रहने वाली है, जो कि है four thousand three mm का, यानी कि 4.3 मीटर। सेफ्टी की बात करें तो tata की गाड़ी है, वैसे भी आपको पता ही है सेफ्टी तो होनी है। वैसे भी सिक्स एयर बैग का सेटअप इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलता है। इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल रहने वाला है, 360 डिग्री कैमरा मिलने वाला है, फ्रंट और रियर में पार्किंग सेंसर्स मिलने वाले हैं। बाकी टीपीएमएस, एबीएस और ईबीडी जैसे फीचर्स तो मिलते ही मिलते हैं। इसके अलावा इस गाड़ी के अंदर हमको लेवल टू एडास भी मिलने वाला है, जो कि हो सकता है इसके ईवी मॉडल में लेके आए या फिर सभी मॉडल्स के लिए लेके आ जाए। इंटीरियर भी इस गाड़ी का काफी ज्यादा प्रीमियम होने वाला है, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं अपनी स्क्रीन पे कुछ इस टाइप का इंटीरियर इस गाड़ी के अंदर मिलता है, जहाँ पे बीच में हमको काफी बड़ी 10.25 इंच की टच स्क्रीन देखने के लिए मिल जाती है। ठीक उसी के नीचे पतले पतले वेंट्स देखने के लिए मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर रहने वाला है इस गाड़ी के अंदर, जहाँ पे नेविगेशन, टीपीएमएस और एडास के फीचर्स सब यहीं पे डिस्प्ले होंगे। टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील रहने वाला है, जिसमें tata का इल्यूमिनेटेड लोगो रहने वाला है बीचों बीच। एक साइड इंफोटेनमेंट कंट्रोल्स रहने वाले हैं और दूसरी साइड क्रूज कंट्रोल के ऑप्शंस मिलने वाले हैं। नीचे की साइड हमको एसी टच पैनल देखने के लिए मिलने वाला है। वायरलेस चार्जिंग इस गाड़ी के अंदर मिलती है। गियर लीवर देख सकते हैं आप, काफी ज्यादा यूनिक स्टाइल का गियर लीवर मिलता है। आगे की दोनों सीट्स वेंटिलेटेड रहने वाली है। बाकी automatic climate control, 360 degree camera, wireless charging जैसे फीचर्स मिलने वाले हैं। ऊपर की साइड इस गाड़ी के अंदर हमको काफी बड़ी पैनोरामिक ग्लास रूफ मिलने वाली है, यानी कि इसकी पूरी की पूरी छत पूरी ग्लास की होने वाली है, कांच की होने वाली है। कुछ इस टाइप के लुक्स फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं इस गाड़ी के अंदर। आपको कैसे लगे मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। बाकी बात कर लेते हैं इसके एक्सपेक्टेड प्राइस की, तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था, 10 से 15 लाख रुपए एक्स शोरूम में ये गाड़ी स्टार्ट होने वाली है। बाकी बात करें इस गाड़ी के एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की, तो वो होने वाला है अगस्त 2024। रूमर्स के अकॉर्डिंग 15 अगस्त इसका लॉन्च डेट होने वाला है। अगर ऐसा होता है तो काफी बड़ी राइवलरी हो जाएगी tata वर्सेस महिंद्रा में, क्योंकि 15 तारीख को tata की curvv भी लॉन्च होगी और 15 तारीख को महिंद्रा की thar5door। दोनों के लॉन्च इवेंट एक ही दिन में राइवलरी काफी तगड़ी हो जाएगी अगर ऐसा होता है। वैसे तो इसके चांसेस थोड़े कम ही है, बट देखो क्या होता है। जो भी होगा आपको इस चैनल पे अपडेट कर दिया जाएगा, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि हम इस चैनल पे ऐसी खतरनाक वीडियोस डालते रहते हैं आपको अपडेटेड रखने के लिए। बाकी यही तक था आज की वीडियो के लिए। कैसी लगी आपको आज की वीडियो मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, और ऐसी मस्त मस्त वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक। मिलते हैं ऐसी किसी बड़ी सी वीडियो में, तब तक के लिए stay awesome, stay safe, bye bye.